कैसे हैं आप लोग? कैसे हैं आप लोग? जल्दी से लाइव आ जाएँ सारे लोग। आप लोगों को लिंक प्रोवाइड हो चुका है, सारे लोग जल्दी से लाइव आ जाइए। और आज की अपनी थ्योरी क्लास, जो हमारी पहली थ्योरी क्लास है, इसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे। देखेंगे थ्योरी में और थ्योरी को किस, थोड़ा सा डील करेंगे, जो भी उसमें इंफॉर्मेशन है उनको थोड़ा एनालाइज करेंगे, देखेंगे किस हिसाब से क्या-क्या थ्योरी में क्या-क्या हो सकता है। और target with AJAY SIR के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर सभी का स्वागत है। उत्तर प्रदेश मुख्य सेविका थ्योरी की पहली class, it is the first class of theory for the UP chief sevika, mukhya sevika के। तो आ जाइए जल्दी से सारे लोग, देखते हैं कौन-कौन आ गए हैं और क्लास को कंटिन्यू करते हैं। जल्दी से आ जाइए और बताइए, इन्फॉर्म कीजिए कौन-कौन आ गया है, जल्दी से बताइए। ओके, तो हमारे पास Ramesh Rajput, good evening, Neetu very very good evening, Raman, Anu, Priyanshu, Subrat Pandey and, uh, yes, और कौन आ गया हमारे साथ? बहुत सारे लोग जुड़ चुके हैं। आर्यन हो गए, मानशा, सोनी, सितारा, रिंकी, आ, संजू, ममता, कविता, शिल्पी, सुब्रत पांडे हो ही गए हैं। और इसके बाद अलका हो गए हैं, प्रियांशु मौर्य, जगवीर भाई एंड निशा, सरस्वती, निशा राय, पूजा, उपासना, निर्मला, नीतू, रमन एंड संध्या, शबनम देवी, सारे लोगों का वेलकम है, स्वागत है target with AJAY SIR के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। Target with AJAY SIR के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। और अपने अपने मोबाइल की क्वालिटी को आप लोग इंक्रीज कीजिएगा। नीलम मौर्य, अलका अमित, पायल, सरोज, Yatish, Sushma, Neelam, Neetu, welcome to my class. और मैं हूं आपका अनुराग सिंह सर। तो जल्दी से आ जाइए सारे लोग और क्लास को कंटिन्यू करते हैं। देखते हैं आज थ्योरी क्लास में क्या-क्या हम लोग नया सीखेंगे। ठीक है, प्रिया यादव, यतीश एंड लवली, प्रांजल, वर्तिका, अनीता उपाध्याय, अंजलि यादव। तो चलिए, आई थिंक लोग आ चुके हैं, क्लास को शुरू करते हैं, क्लास को कंटिन्यू करते हैं। क्या चालू करें आप लोग बताएँ, सब लोग आ चुके हैं? ठीक है, क्लास को शुरू करें, जल्दी से बताइए आप लोग।
R N S S S yes sir, yes sir, okay sir, okay, ठीक है। तो देखिए उत्तर प्रदेश मुख्य सेविका थ्योरी की हमारी पहली क्लास है। It is the first class of theory. और देखिए पहली क्लास में ही हमें पहला क्या देखने को मिलता है। देखिए क्या देखने को मिल रहा है, यूटेरिन कैविटी में मवाद या पस का एकत्रित हो जाना क्या कहलाता है, तो प्योमेट्रा कहलाता है। क्या कहलाता है? प्योमेट्रा कहलाता है। तो याद रखिए यूटेरिन में कैविटी में जो मवाद या पस एकत्रित हो जाती है उसको क्या बोलते हैं, प्योमेट्रा कहते हैं। सेकंड देखिए क्या हमारे पास पॉइंट है, और सेकंड पॉइंट देखिए क्या कह रहा हमारा, देखिए ध्यान से। यस, सेकंड पॉइंट देखिए, कमजोरी यानी वीकनेस फील हो, मून लाइक फेस, चंद्रमा जैसा जो चेहरा हो जाए यानी गोल सा, और मासिक धर्म का अनुपस्थित होना, ठीक है, और सेंट्रीपेटल ओबेसिटी हो, एंस आदि कुशिंग सिंड्रोम के ये सारे लक्षण हैं। ये लक्षण किस चीज़ के हैं? कुशिंग सिंड्रोम के लक्षण हैं। क्या क्या? वीकनेस, मून लाइक फेस, मासिक धर्म का अनुपस्थित होना और सेंट्रीपेटल ओबेसिटी। तो ये सारे के सारे जो लक्षण हैं किस चीज़ के लक्षण हैं? ये लक्षण हैं कुशिंग सिंड्रोम के, ठीक है। तो सर दिख नहीं रहा है, अच्छा दिख नहीं रहा है तो ये लीजिए, दिखेगा क्यों नहीं, दिखेगा क्यों नहीं, आपकी हर समस्या का हल हम करेंगे, आपकी हर एक समस्या का हल हम लोग ढूंढेंगे। और देखिए अब दिख रहा है आप लोगों को, नहीं दिख रहा तो अपनी क्वालिटी को इंक्रीज कीजिए, क्वालिटी को इंक्रीज कर दीजिए फ्रेंड्स, सारे लोग क्वालिटी को इंक्रीज कर दीजिए और आपको एकदम साफ दिखेगा। देखिए पहला हमने पॉइंट देख लिया, दूसरा पॉइंट अब देख लिया। दूसरा पॉइंट हमने क्या देखा, वीकनेस, मून लाइक फेस, मासिक धर्म जो है उसका अनुपस्थित होना और सेंट्रीपिटल ओबेसिटी और एस एंस आदि कुशिंग रोग जो सिंड्रोम होता है उसके लक्षण हैं। ओके, दिख रहा है सर, ठीक है। देखिए हमने दो चीजें देख लिया, एक पहले देख लिया हमने कि प्योमेट्रा के किसे कहते हैं, दूसरा हमने देख लिया कुशिंग सिंड्रोम किसे कहते हैं, और तीसरा आप देखिए टुडे, टुडे महिलाओं द्वारा प्रयोग किए जाने वाला, टुडे महिलाओं द्वारा प्रयोग किए जाने वाला क्या है, गर्भ निरोधक का अस्थायी साधन है। गर्भ निरोधक का अस्थायी साधन है, यह स्पर्माइसाइड रिलीज करता है तथा स्खलित को अवशोषित कर लेता है, ठीक है। तो ये क्या है, टुडे के बारे में ध्यान रखिएगा, सिर्फ इतनी बात कि गर्भ निरोधक का एक अस्थायी साधन है। टुडे इज एक जो अस्थायी है वो साधन है किस चीज का, गर्भ निरोध का, वो भी महिलाओं के लिए। तो ये हमारे पास पॉइंट हो जाता है। अगला पॉइंट देखिए, अगला पॉइंट क्या है, अगला पॉइंट देखिए फ्रेंड्स, यह स्थिति कौन सी स्थिति जिसमें बिना किसी आइडेंटिफिएबल ऑर्गेनिक पेल्विक ऑर्गेनिक पेल्विक पैथोलॉजी के भी गर्भाशय से असामान्य रक्त का स्राव होता है। देखिए ध्यान से देखिए, यह, यह स्थिति यानी वह स्थिति जिसमें बिना किसी आइडेंटिफिएबल ऑर्गेनिक पेल्विक पैथोलॉजी के भी गर्भाशय से असामान्य रक्त स्राव होता है, वो क्या कहलाता है? डाइसफंक्शनल यूटेरिन ब्लीडिंग कहलाता है, यानी डी यू बी कहलाता है, डाईफंक्शनल यूटेरिन ब्लीडिंग कहलाता है। ठीक है, याद रखिएगा। अगला देखिए पॉइंट हमारे पास क्या कह रहा है, अगला नेक्स्ट पॉइंट हमारा कह रहा है गर्भाशय का रेट्रोवर्जन। गर्भाशय का रेट्रोवर्जन वह स्थिति है जिसमें गर्भाशय बर्थ कैनाल लॉन्ग एक्सिस के सापेक्ष पीछे की तरफ घूम जाती है। जो यस पीडीएफ सबको मिलेगा, पीडीएफ मिलेगा। AJAY SIR कहाँ चली गए? AJAY SIR कहीं गई नहीं, गए नहीं हैं, यहीं हैं। क्या हुआ? ओके, देखिए गर्भाशय का रेट्रोवर्जन वह स्थिति जिसमें गर्भाशय बर्थ कैनाल लॉन्ग एक्सिस के सापेक्ष पीछे की तरफ घूम जाता है, वो होता है क्या? गर्भाशय का रेट्रोवर्जन। ठीक है, अब देखिए अगला पॉइंट देखिए क्या है, अगला पॉइंट क्या है? इंडोमेट्रियोसिस। याद रखिए इंडोमेट्रियोसिस, इनफर्टिलिटी, फर्टिलिटी मीन्स हम जानते हैं कि बच्चे पैदा करना कि, आ, करने को कहते हैं, लेकिन इनफर्टिलिटी क्या होता है? उसमें जिसमें बच्चे पैदा ना हो, तो इंडोमेट्रियोसिस इनफर्टिलिटी के लिए जिम्मेदार सबसे सामान्य कारक क्या है? वो है पेरिटोनियल। क्या है? पेरिटोनियल। ठीक है, और आगे देखिए, आगे देखिए सर्वाइकल, सर्वाइकल कैंसर, कौन सा कैंसर? सर्वाइकल कैंसर के दौरान, सर्वाइकल कैंसर के दौरान होने वाली मृत्यु के प्रमुख कारणों में शामिल है, क्या शामिल है? शामिल है यूरेमिया और हीम, हाँ, हेमरेज जो होता है, हेमरेज मीन्स, अ, ब्लीडिंग होना, एंड सेप्सिस। ठीक है, ये इसके सर्वाइकल कैंसर जो होता है उसके कारणों में शामिल है। सर्वाइकल कैंसर के कारणों में शामिल क्या है? एक तो uraemia, uraemia means urine, uh, urine में ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में क्या हो जाता है, यूरिया की मात्रा उसमें शामिल हो जाती है। हेमरेज मीन्स हम सभी जानते हैं कि रक्त का स्राव होना, और वो भी कहाँ, मस्तिष्क में। इसके बाद सेप्सिस, ये जो है कारण है सर्वाइकल कैंसर के। ठीक है, अगला देखिए, अच्छा इसी चीज को यहाँ पर डिस्क्राइब भी कर दिया है। यूरेमिया का अर्थ है रक्त में नाइट्रोजनी उत्सर्जी पदार्थों जैसे यूरिया अम्ल, क्रिएटिनिन आदि की मात्रा का बढ़ जाना या आदि की मात्रा उसमें उपस्थित होना। ठीक है, यूरेमिया आपसे सिंपल सीधा पूछा भी जा सकता है, यू-, यूरेमिया क्या है, तो उसमें ऑप्शन दे सकता है कि ये यूरिया है, ये फिर कुछ और चार ऑप्शन, तीन ऑप्शन बनाए जा सकते हैं।
तो ये हो गया हमारे पास। अगला देखिए, menorrhagia, painful menstruation, lower abdominal pain और मेन आ, क्या है, मेट्रोहेजिया थ्री एफ फाइब्रॉइड लक्षणों में शामिल है। और ये क्या करता है, ये फाइब्रॉइड जो क्या होता है, फाइब्रॉइड के बारे में देखिए। फाइब्रॉइड क्या होता है, फाइब्रॉइड होता है गर्भाशय की सतह में जो ट्यूमर बनता है उसे बोलते हैं फाइब्रॉइड। गर्भाशय की सतह में जो ट्यूमर बनने की शुरुआत होती है उसे क्या बोलते हैं, उसे बोलते हैं फाइब्रॉइड। और उसके जो लक्षण है उसमें क्या है, एक तो मेनोरहेजिया पेनफुल मेंस्ट्रुएशन, यानी मेंस्ट्रुएशन जो होगा पेनफुल होगा, लोअर एब्डोमिनल पेन होगा और मेट्रोहेजिया होगा। ये सारे लक्षण क्या हैं, ये सारे के सारे लक्षण जो हैं वो हैं फाइब्रॉइड के लक्षण हैं। और मैंने बताया आप लोगों को फाइब्रॉइड मीन्स क्या होता है, गर्भाशय की सतह पर जो ट्यूमर बनना, बनने की शुरुआत होती है वो हो जाता है। ठीक है, अगला देखिए, ड्यूरिंग फाइब्रॉइड यानी फाइब्रॉइड के दौरान high hyaline degeneration is the most is the most common secondary change. मतलब एक तो चेंज ऊपर देखा हमने क्या क्या हो जाता है, दूसरा ये सेकंड चेंजेस है कि during fibroid hyaline degradation is the most common secondary changes. ठीक है, ये हो गया दूसरा पॉइंट हमारा। अगला पॉइंट देखिए क्या हो जाएगा, अगला पॉइंट हो जाएगा यहाँ पर देखिए, मासिक धर्म के दौरान दर्द होना, मासिक धर्म के दौरान दर्द होना, तो इसे दर्द होने को क्या बोलते हैं, मासिक दौरान जब दर्द होता है तो उसको बोलते हैं डाइस मेनोरहेजिया। और इनफर्टिलिटी, संभोग के दौरान दर्द होना, पाउच आप में नूड नोड्यूल फील होना आदि, ये क्या है, यह इंडोमेट्रियोसिस के क्लासिक लक्षण हैं। ये इंडोमेट्रियोसिस, इंडोमेट्रियोसिस के क्लासिक लक्षण हैं। ठीक है, इंडोमेट्रियोसिस के क्लासिक लक्षण हैं। अब बताइए आगे इसको देखते हैं, इसको देखिए आगे क्या हो जाएगा। आगे देखिए, एक तो ये इसको समझ लीजिए, इसमें क्या समझना है। देखिए, मासिक धर्म के दौरान यदि दर्द होता है, संभोग के दौरान दर्द होता है, pouch of the noodle nodule feel होता है, तो ये क्या है, इंडोमेट्रियोसिस के क्लासिक लक्षण होते हैं। और मैंने आपको अभी देखा जो सर्वाइकल कैंसर था उसका मतलब होता है बच्चेदानी का जो कैंसर होता है वो सर्वाइकल कैंसर कहलाता है। ठीक है, आगे देखिए, आगे थोड़ा सा देखिए अगला नेक्स्ट पॉइंट क्या हमारा कहलाता है। देखिए, एक तो है डिलेड प्यूबर्टी। प्यूबर्टी समझ रहे हैं, प्यूबर्टी मीन्स होता है युवावस्था या फिर वैसी अवस्था जिसमें बच्चा जो मनुष्य है या जो भी लड़का या लड़की है, वो अपने जैसा संतान उत्पन्न करने की जो अवस्था होती है वो होती है प्यूबर्टी। तो डिलेड प्यूबर्टी यानी लेट में आने वाली प्यूबर्टी के लक्षणों में शामिल क्या है, लगभग चौदह वर्ष की कम उम्र तक भी ब्रेस्ट टिश्यू का विकास नहीं होना हो पाना, या public hair sorry pubic hair कम का नहीं आना, या 15 से 16 वर्ष की उम्र तक मासिक धर्म का शुरू ना होना, ये क्या कहलाता है, ये डिलेड प्यूबर्टी कहला के लक्षणों में शामिल है। ठीक है, डिलेड प्यूबर्टी के लक्षणों में ये शामिल है। आगे देखिए, आगे क्या हो जाएगा, देखिए आगे यहाँ पर देख लीजिए, intra uterine devices. Intra uterine devices क्या होते हैं, जैसे कॉपर टी आदि, insert insertion, immediate complication, pain, uterine perform perforation या सिंकोपल अटैक, ये सारे ये जो है क्या है, ये जो है कॉपर टी जो जैसे यू, इंट्रा यूटेरिन डिवाइस है, जो हम आ, वैसी डिवाइसेस जो हम यूटेरिन में अंदर रखते हैं या अंदर उनको प्रवेश कर देते हैं और उसके माध्यम से क्या हो जाता है, उसके बाद गर्भ निरोधक का एक तरीका है ये भी। ठीक है, गर्भ निरोधन का ये भी एक तरीका है। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट पॉइंट। अगला पॉइंट देखिए, यस, इंट्रा यूटेरिन डिवाइस जो हमने अभी बात की, आईयूडीएस, जैसे कॉपर टी आदि के इंसर्शन की रिमोट कॉम्प्लिकेशन में शामिल क्या क्या है। अच्छा देखिए, पेन, यूटेरस का परफोरेशन, डिवाइस का स्वतः ही गर्भाशय से बाहर निकल जाना या असामान्य यूटेरिन ब्लीडिंग, पेल्विक भाग में संक्रमण आदि के कारण क्या होता है, ये जो समस्याएं हैं ये आती हैं। तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट पार्ट। अगला देखिए, हम फिर से आ गए सर्वाइकल कैंसर पे, और हमने अभी जस्ट बात की कि सर्वाइकल कैंसर होता क्या है। सर्वाइकल कैंसर क्या होता है फ्रेंड्स, सर्वाइकल कैंसर क्या होता है कि सबसे कॉमन वैरायटी है स्क्वामस सेल कार्सिनोमा। अगर हम बात करें सर्वाइकल कैंसर जो हमने अभी देखा था, सर्वाइकल कैंसर में हमने देखा था क्या होता है सर्वाइकल कैंसर, तो सर्वाइकल कैंसर में हमने देखा था बच्चेदानी के जो कैंसर होता है उसको बोलते हैं सर्वाइकल कैंसर, और उसका जो सबसे कॉमन वैरायटी है वो है स्क्वामस सेल कार्सिनोमा। यह उसकी सबसे कॉमन जो वैरायटी है, तरीका है, वो है। अगला देखिए, फिर से सर्वाइकल कैंसर की स्टेजिंग मुख्यतः क्लिनिकल एग्जामिनेशन पर आधारित है। यानी जो सर्वाइकल कैंसर होता है, बच्चेदानी का कैंसर होता है, उसको हम मुख्यतः कैसे डिवाइड करते हैं, कैसे उसका क्रम निर्धारित करते हैं, तो क्लिनिकल एग्जामिनेशन पर आधारित होता है। क्लिनिकल एग्जामिनेशन के बाद ही हम उसको डिसाइड करते हैं कि इसमें किस किस आधार पे कौन-कौन सा कैंसर हो सकता है। ठीक है, तो ये हो गया हमारा नेक्स्ट पॉइंट, और इसके आगे के पॉइंट को देखिए फ्रेंड्स, एडवांस सर्वाइकल कार्सिनोमा के लक्षणों में शामिल क्या है? अनियमित एवं लगातार वजाइनल ब्लीडिंग, बदबूदार वजाइनल डिस्चार्जेस, पेल्विक भाग में दर्द होना, एक बार बार मूत्र त्याग करना, मूत्र त्याग में कठिनाई होना, उसके क्या उसे बोल, मूत्र त्याग में जो कठिनाई होती है उसको बोलते हैं डाइसूरिया, और मलाशय से ब्लीडिंग होना, सूत, मूत्र के साथ रक्त आना, उसको बोलते हैं हिमेचूरिया आदि। ये सारे के सारे जो शब्द हैं, यही शब्द हमें याद रखने हैं, ये सारे शब्द ही हमें याद रखने हैं और इन्हीं शब्दों के कारण ही जो ये शब्दों, ये जो शब्द हैं हमारे, इन्हीं, ये इन्हीं शब्दों पे हमारे जो है क्वेश्चंस बनते हैं, इसलिए इन शब्दों के अर्थों को अच्छे से याद रखना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा। आगे देखिए, विकसित देशों में ब्रेस्ट कैंसर, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं विकसित देशों में क्या होता है, ब्रेस्ट कैंसर सबसे कॉमन प्रकार की फीमेल मैलिग्नेंसी है, जबकि विकासशील देशों जैसे कि भारत में सर्वाइकल कैंसर सबसे कॉमन फीमेल मैग्नी, मैलिग्नेंसी है। तो ये इन दोनों में अंतर क्या है, यानी यह, ये जो है, ये जो डिफरेंस है, ये ऐसा यहाँ, विकसित और विकासशील देशों में ऐसा क्यों है, क्यों है ऐसा विकसित और विकासशील देशों में जो अंतर पाया गया है ये क्यों है? देखिए, जो विकसित देश हैं वहाँ पर ब्रेस्ट कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर ज़्यादा होता है, लेकिन भारत जैसे देशों में सर्वाइकल कैंसर यानी बच्चेदानी का कैंसर होने की संभावना ज़्यादा होती है। मैग्नी, मैलिग्नेंसी मीन्स होता है कैंसर का ही एक रूप, ठीक है। मैलिग्नेंसी मीन्स कैंसर के जो शुरुआती लक्षण होते हैं, शुरुआती, जो उसका प्रभाव होता है वो होता है मैलिग्नेंसी। तो विकसित देशों में ब्रेस्ट कैंसर में सबसे ज़्यादा होते हैं, लेकिन भारत जैसे विकासशील देशों में होता है सर्वाइकल कैंसर, ठीक है। ये हो गया हमारा नेक्स्ट पॉइंट। इसके आगे हम देखेंगे असह्यकारी, यानी, जो हम सह नहीं सकते वैसा कुछ। वल्वल कैंसर की सबसे कॉमन साइट क्या है? लेबिया माइजोरा, ठीक है, लेबिया माइजोरा। और एक शब्द जो हमारे पास आया है, क्या शब्द आया है? वल, वलवल आया हमारे पास शब्द। इसका देखिए, इसका मतलब क्या हो जाएगा, इसका मतलब देख लेते हैं अभी, और तब तक हम लोग, यस, इसका मतलब मैंने देखिए मैं आपको बता देता हूँ, वल्वल जो कैंसर है उसका मतलब क्या है, योनिमुखी है, उसका हिंदी जो हो जाएगा योनि मुखी, योनि मुखी, दैट मीन्स योनि का मुख जो आगे का पार्ट है उसमें जो होता है कैंसर, उसमें जो है कैंसर को क्या बोलते हैं उसको, उसको बोलते हैं वल्वल कैंसर, दैट मीन्स असहायकारी वल्वल कैंसर।
की सबसे कॉमन साइट क्या है? लेबिया माइजोरा है, ठीक है, याद रखना है, लेबिया माइजोरा वल्वल कैंसर या योनिमुखीय कैंसर की सबसे कॉमन साइट है। अब देखिए down staging for the cervical cancer को इस प्रकार परिभाषित किया गया है। किस प्रकार परिभाषित किया गया है? Down staging for the cervical cancer इस प्रकार परिभाषित किया गया है कि बीमारी की आ, को शुरुआत की उस स्थिति में ही पहचान लेना जब इसका निदान एक नर्स या non medical health worker simple स्पेकुले स्पेकुलम के प्रयोग द्वारा कर सकते हैं। यानी सिंपल जो जांच होती है उसके माध्यम से ही जब पता चल जाए तो वो क्या होते हैं, वो होते हैं down staging for the cervical cancer की स्टेज, यानी नीचे के अभी शुरुआत ही हो रहा है सर्वाइकल कैंसर का। जब ये सामान्य तरीके से non medical health worker simple स्पेकुले स्पेकुलम के प्रयोग द्वारा सी एस जान जाए तो ये क्या होता है, ये डाउन स्टेजिंग सर्वाइकल कैंसर की होती है। अगला देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट हमारे पास जो पॉइंट है वो है रेडिकल हिस्टेरेक्टोमी। रेडिकल हिस्टेरेक्टोमी का अर्थ क्या है? वो है गर्भाशय या फेलोपियन, गर्भाशय, फेलोपियन ट्यूब्स, दोनों अंडाशय, एडजेसेंट, एडजेसेंट वजाइना और प्राइमरी सर्वाइकल लिम्फ नोड्स को सर्जरी द्वारा हटा देना ही क्या कहलाता है? रेडिकल हिस्टर, हिस्टेरेक्टोमी कहलाता है। रेडिकल हिस्टेरेक्टोमी क्या कहलाता है? इन सारी चीज़ों को प्राइमरी सर्वाइकल लिम्फ नोड्स को सर्जरी करके हटा देना रेडिकल हिस्टेरेक्टोमी कहलाता है। ठीक है, समझ आ रहा आप लोगों को? अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है, नॉर्मल वाइडिंग के लिए ब्लैडर को पैरासिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई आवश्यक है। नॉर्मल जो वॉइडिंग हो के लिए ब्लेडर को पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई आवश्यक है। नेक्स्ट पॉइंट, जब ब्लेडर में 150 से, ब्लेडर मीन्स क्या होता है, ब्लेडर मीन्स क्या होता है, जहां मूत्र इकट्ठा होता है उसको क्या बोलते हैं, ब्लेडर बोलते हैं। गॉल ब्लेडर आपने नाम सुना होगा। जब ब्लेडर में 150 से 200 मिली मूत्र होता है, जब पहली बार मूत्र त्याग करने की संवेदना उत्पन्न होती है, जब हमें लगता है कि हमें जो है टॉयलेट लगी है, तो उस दौरान जो ब्लेडर है उसमें 150 से 200 मिली जो है वही उतना ही मात्रा में होता है मूत्र इकट्ठा। लेकिन आगे देखिए क्या हो जाता है, आगे हो जाता है कि ब्लैडर की फंक्शनल कैपेसिटी जो होती है वो 400 से लेकर 600 मिली जो लीटर होती है उतनी होती है।
जो फंक्शनल जितने में आसानी से वो काम कर पाता है, 600 एम एल तक वो रख पाता है ब्लैडर हमारा। इससे ज़्यादा होता है तो कई बार ब्लैडर के को नुकसान हो जाता है, इसीलिए कहते हैं कि टॉयलेट जब लगे तो टॉयलेट को रोक कर नहीं रखना चाहिए, ठीक है। अगला देखिए, मूत्र मार्गीय संक्रमण यानी यूटीआई की संभावना महिलाओं में पुरुषों की तुलना में ज़्यादा होती है। याद रखिएगा, महिलाओं में पुरुषों की तुलना में ज़्यादा होती है। क्यों होती है? क्योंकि महिलाओं में देखिए जो, अ, कई सारी चीज़ें हैं जो हम पुरुषों में नहीं होती, जैसे कि एक तो जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है वो पुरुषों में होती नहीं, एक कारण ये हो सकता है, ठीक है। दूसरा कारण, अ, और भी हो सकते हैं, क्योंकि मेंस्ट्रुअल साइकिल के दौरान बहुत सारे जो है, अ, अंदर से जो पदार्थ, अ, जो है जो, अ, फ्लूइड निकलता है वो कुछ ना कुछ संक्रमण को लेके आता है, तो इसके कारण अगर साफ सफाई का विशेष ध्यान नहीं रखा जाए तो जो है यूटीआई, अ, की संभावना महिलाओं में पुरुषों की तुलना में ज़्यादा होती है, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट देखिए, अचानक इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बढ़ जाने की वजह से मूत्र का एक्सटर्नल यूरिनरी मीटस से अनैच्छिक रूप से निकलना स्ट्रेस यूनिट, यूरिनरी इनकॉन्टिन्यूएंस कहलाता है। क्या कहलाता है? स्ट्रेस यूरिनरी, सॉरी यूरिनरी इनकॉन्टिन्यू, इनकॉन्टिनेंस कहलाता है। याद रखिएगा, अचानक जो हो जाता है, अचानक अगर एब्डो, एक्स्ट्रा इंट्रा एब्डोमिनल प्रेशर बढ़ जाता है तो उसकी वजह से स्ट्रेस यू, ये प्रॉब्लम होने की संभावना ज़्यादा रहती है। स्ट्रेस यूरिनरी इनकॉन्टिन्यूएंस, इनकॉन्टिनेंस की होने की संभावना ज़्यादा रहती है, ठीक है। जरा आप लोगों के कमेंट भी देख लूँ इस बीच, कमेंट थोड़ा सा देख लूँ आप लोग क्या कर रहे हैं, थोड़ा सा कमेंट तो बनता है देखना इस बीच। यस, क्या कह रहे हैं आप लोग, क्या कह रहे हैं आप लोग? जस्ट वन मिनट, यस, क्या कह रहे हैं आप लोग? यस, थ्योरी क्लास ऐसी नहीं चलती है सर, आप सामने आइए। अच्छा, हमें नहीं सही से दिख रहा है क्या? मेरा फ़ोन ख़राब है क्या? नहीं, फ़ोन ख़राब नहीं है, अपनी क्वालिटी बढ़ाइए आप। यहाँ तो क्या सभी को प्रॉब्लम हो रही है, बताइए। अच्छा, अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक है, ठीक है। थ्योरी आप लोगों को समझ नहीं आ रही, मैं इस बात को समझ रहा हूँ। अलका, आपको समझ नहीं आ रही, ठीक है, इसको फिर मैं सर से बात करूँगा, ठीक है। अभी आज की क्लास को आप लोग ले लीजिए और फिर इस पे सर पे सर से हम लोग बात करके जैसा भी होगा आप लोगों को क्लियर करेंगे, ठीक है। ठीक है, आज की क्लास को आप लोग धैर्य बनाते हुए ले लीजिए, ठीक है। देखिए इंग्लिश में बिल्कुल भी नहीं आ रहा, बिना इंग्लिश के तो आजकल काम चलना मुश्किल है, आपको पता है। हाँ, AJAY SIR को बोलेंगे, ठीक है, मैंने आप लोगों की बात सुन लिया है, समझ लिया है, AJAY SIR को इस पे बात करेंगे, लेकिन आज की क्लास को ले लीजिए, आज की क्लास को कंटिन्यू कर लीजिए। मैं AJAY SIR से बात करूँगा कि बच्चे संतुष्ट नहीं हैं, क्योंकि हमारा उद्देश्य ज़्यादा से ज़्यादा संतुष्टि है, ज़्यादा से ज़्यादा सिलेक्शन दिलाना है, तो उसके लिए जो भी बेहतर होगा हम करेंगे, ठीक है। ठीक है, अब आप लोग, अ, जो है वो करने की ज़रूरत नहीं है कमेंट, बस आज की क्लास को आप लोग ले लीजिए, फिर बात करेंगे, ठीक है। ठीक है रमेश राजपूत, सारे लोग ध्यान से सुन लें, अभी आज की क्लास तो अब लेना ही है, आज की क्लास ले लीजिए, कल से हम सर से आज ही बात कर लेंगे इस पे, और कि बच्चे लोग चाहते हैं कि आप ही पढ़ाएँ तो वो देख लेंगे, ठीक है। सारे लोग ओके, ठीक है। देखिए नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए। हाँ भाई ठीक है, मैंने सुन लिया, सारे लोगों का कमेंट पढ़ लिया, कोई बात नहीं, हम, हम सर से बात कर लेंगे और जो जैसा भी होगा आप लोगों को कल की क्लास में आप लोगों को वैसा ही परिवर्तन दिखेगा, ठीक है। अब आज की क्लास को ले लें, आगे बढ़ें, आज की क्लास को हम लोग कंटिन्यू करें, ठीक है। आज की क्लास को देखिए, vesico vaginal fistula common type है, किस चीज का है, तो जेनिटो यूरिनरी फिस्टुला का ये टाइप है, ये प्रकार है। वेसि-, vesico vaginal fistula common type किस चीज का है, तो जेनिटो यूरिनरी फेस्टुला, फेस्टुला का ये टाइप है। अगला देखिए, अगला देखिए, genito, uh, genito urinary fistula urinary tract genital, uh, genital tract के बीच असामान्य कम्युनिकेशन पाए जाने की वजह से मूत्र का अनैच्छिक रूप से वजाइना में प्रवेश हो जाता है, तो उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं, क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं, देखिए genito urinary fistula urinary tract gen, जेनिटल ट्रैक के बीच असामान्य कम्युनिकेशन पाए जाने की वजह से हो जाता है। ऐसा क्या हो जाता है? अनैच्छिक रूप से वजाइना में प्रवेश कर जाता है मूत्र। अब देखिए अगला पॉइंट देख लीजिए, वजाइना से होकर लगातार मूत्र का प्रवाह जो होता है वेसिको वजाइनल फेस्टुला का क्लासिकल लक्षण है। थ्री स्वैब टेस्ट का उपयोग किसमें करते हैं? वेसिको वजाइनल फेस्टुला को कंफर्म करने तथा यूरेटेरियो, यूरेटेरो वजाइना एवं यूरे, यूरेथ्रो वजाइनल फेस्टुला से डिफरेंटिएट करने के लिए, डिफ्रेंशिएट करने के लिए, उसको अलग करने के लिए थ्री स्वैब टेस्ट का प्रयोग करते हैं। किसको अलग करने के लिए? वेसिको वजाइनल फेस्टुला को कंफर्म, कंफर्म करने के लिए तथा उसे यूरेटरो वजाइनल और यूरेथ्रो वजाइनल फेस्टुला से डिफ्रेंशिएट अलग करने के लिए उसका प्रयोग करते हैं थ्री स्वैब टेस्ट का। ठीक है, अगला देखिए, वजाइना में अनैच्छिक रूप से पाद यानी फ्लैटस का या मल का प्रवाह क्या कहलाता है? तो रेक, रेक्टो वजाइनल फेस्टुला का क्लासिक लक्षण है ये। वजाइना में अनैच्छिक रूप से जो, जो पाद है, पाद मीन्स मल है, का प्रवाह हो जाता है तो उसे क्या बोलते हैं? रेक्टो वजाइनल फेस्टुला। ठीक है, ठीक है, देखिए किसी एक ही व्यक्ति में नर एवं मादा दोनों के बाहरी एवं आंतरिक, किसी एक व्यक्ति में नर एवं मादा के बाहरी और आंतरिक अंगों का पाया जाना, अगर कोई एक ही व्यक्ति है उसमें नर और मादा दोनों के लक्षण पाए जाते हैं जिसकी वजह से वास्तविक लिंग की पहचान नहीं हो पाती है, तो इसे क्या बोलते हैं? इंटरसेक्सुअलिटी बोलते हैं। इंटरसेक्सुअलिटी बोलते हैं, इंटरसेक्सुअलिटी उसे बोलते हैं। यदि किसी, यदि किसी व्यक्ति में नर और मादा दोनों के लक्षण के बाहरी एवं आंतरिक अंगों का लक्षण सेम हो तो उसको क्या बोलते हैं? जिसमें लिंग का निर्धारण नहीं हो पाता तो उसे बोलते हैं इंटरसेक्सुअलिटी बोलते हैं। अगला देखिए, एमिनोरहिया का अर्थ है मासिक धर्म की अनुपस्थिति। अभी हमने इस शब्द को पढ़ा था, मासिक धर्म की अनुपस्थिति, एमिनोरहिया, ठीक है, का मासिक धर्म की अनुपस्थिति को बोलते हैं एमनोरिया। याद रखिए ये जो शब्द है सीधा सा पूछेगा क्वेश्चन आप लोगों से, मासिक धर्म की अनुपस्थिति कहलाता है। इंग्लिश में ही या हिंदी में इसी को करके पूछ लेगा, एमनोरिया या गोनोरिया या कुछ भी ऐसे करके चार पॉइंट आपके लिए बना, बना देगा और उसमें पूछेगा। तो ये इस चीज को समझिए कि मासिक धर्म की अनुपस्थिति को, को क्या बोलते हैं, बोलते हैं एमनोरिया।
नेक्स्ट देखिए, देखिए नेक्स्ट क्या कहला, कह रहा है हमारे पास, क्रिप्टोमेनोरिया, क्रिप्टोमेनोरिया में ब्लीडिंग होती है लेकिन मार्ग अवरुद्ध होने की वजह से मेंस्ट्रुअल ब्लड जेनिटल ट्रैक्ट से बाहर नहीं आ पाता है। ठीक है, एक ये प्रॉब्लम है क्रिप्टोमेनेरिया, क्रिप्टोमेनोरिया। इसमें क्या ब्लीडिंग तो होती है लेकिन मार्ग अवरुद्ध होने की वजह से क्या होता है, मेंस्ट्रुअल ब्लीडिंग जेनिटल ट्रैक्ट से बाहर नहीं आ पाता है। ठीक है, तो ये हो गया क्या है, क्रिप्टोमेनोरिया। अगला देखिए, अगला पॉइंट देख लीजिए, पॉलिस्टिटी, पॉलिसी स्टिक ओवेरियन रोग में अंडाशयों में एड्रीनल के द्वारा अत्यधिक एस्ट्रोजन का उत्पादन होता है। एस्ट्रोजन क्या होता है, मैंने बताया था महिला हार्मोन होता है, महिला सेक्स हार्मोन एस्ट्रोजन। ठीक है, महिला सेक्स हार्मोन एस्ट्रोजन होता है। तो क्या कह रहा है, कह रहा है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन में रोग में क्या होता है, अंडाशयों की या एड्रीनल के द्वारा अत्यधिक एंड्रोजन का उत्पादन होता है, तो इसकी वजह से समस्याएँ होती हैं। अगला देखिए, सामान्य वजन की तुलना में शरीर का वजन 15% कम होने के कारण क्या हो, कारण हो सकता है, क्या कारण हो सकता है? 15% तक सामान्य वजन की तुलना में यदि आपका वजन गिर जाता है तो उसे क्या कहते हैं, उसे बोलते हैं एमेनोरिया बोलते हैं, उसे एमेनोरिया बोलते हैं। ठीक है, सामान्य वजन की तुलना में 15% तक यदि वजन गिर जाता है उसके बोलते हैं एमेनोरिया। अगला देखिए पॉइंट, अगला पॉइंट देखिए, प्रीमेच्योर ओवरियन फेल्योर के डायग्नोसिस हेतु, प्रीमेच्योर ओवरियन फेल्योर के डायग्नोसिस हेतु तीन लक्षणों ट्रायड की उपस्थिति को मुख्य तौर पर देखा जाता है। वो क्या है, एक तो एमेनोरिया अभी हमने देखा, दूसरा बढ़ा हुआ गोने गोनाडोट्रोफिन्स एवं का स्तर, एवं देखो लो सेरम और लो सेरम ओएस्ट्राडियल, ठीक है, लो सीरम ओस्ट्राडियल, ये हमारे पास एक पॉइंट हो गया। ये क्या है, प्रीमेच्योर ओवरियन फेल्योर का के जो है डायग्नोसिस है, तीन लक्षण हैं, और ये तीन लक्षणों में एक तो एमनोरिया, दूसरा बढ़ा हुआ गैनोड गैनाडोट्रोफिन्स का स्तर, और तीसरा लो सीरम ओस्ट्राडियोल। ये हमारे पास हो गया। नेक्स्ट पॉइंट देख लीजिए, हाइपर हाइपर प्रोलैक्टिना लैक्टिनीमिया की वजह से, किसकी वजह से, हाइपर हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया की वजह से क्या होता है, एनोवुलेशन और एमिनोरिया एवं गालेक्टोरिया हो जाता है। ये किसकी वजह से हो जाता है, ये हो जाता है हाइपर प्रोलैक्टिनीमिया की वजह से हो जाता है। अगला देखिए, जो हमने अभी शब्द देखा उसी शब्द का यहाँ पर अर्थ लिखा हुआ है। एनोवुलेशन क्या कहलाता है, का मतलब क्या होता है? वो होता है अंडोत्सर्ग का नहीं होना, और अंडोत्सर्ग का नहीं होगा तो स्पर्म कितना भी जाएगा, निषेचन क्रिया नहीं होगी, निषेचन क्रिया नहीं होगी तो गर्भधारण नहीं होगा, भ्रूण की उत्पत्ति नहीं होगी, भ्रूण नहीं बनेगा। ठीक है, तो अंडों का ओवुलेशन बहुत जरूरी है। तो ये हमारे पास एक पॉइंट हो गया। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, सेचन्स सिंड्रोम क्या है? सेचन्स सिंड्रोम के लक्षण क्या हैं? लैक्टेशन नहीं होना, प्यूबिक एवं एक्सिलरी एरिया में बालों की कमी होना, सेकेंडरी एमेनोरिया एवं स्तनों का आकार छोटा हो जाना। ये क्या कहलाता है? सेचन सिंड्रोम कहलाता है। ठीक है, ठीक है, ये सिंपल सी बात थी, समझ आ गई होगी। नेक्स्ट बात देख लेते हैं क्या है हमारे पास पॉइंट। नेक्स्ट है सेचन सिंड्रोम अग्र पीयूष ग्रंथि, अग्र पीयूष यानी पिट्यूटरी ग्लैंड के कम स्राव की वजह से होता है। ये किस लिए होता है, किस कारण होता है सेचन सिंड्रोम? तो अग्र पीयूष ग्रंथि के कम स्राव की वजह से होता है। अग, अगला देखिए, कुशिंग सिंड्रोम में कौन सा सिंड्रोम? कुशिंग सिंड्रोम में एड्रीनो कार्सियो, एड्रीनोकार्सिको ट्रॉफिक, ट्रॉफिक हार्मोन, कौन सा? A C T H, adrenocorticotrophic hormone का अति उत्पादन हो जाता है, अति उत्पादन हो जाता है जब इन, अ, हार्मोन्स का, ए सी टी एच हार्मोन्स का अति उत्पादन कुशिंग सिंड्रोम को बढ़ावा देता है, कुशिंग सिंड्रोम का कारण हो जाता है। ये है। अगला देखिए नेक्स्ट पॉइंट क्या है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज यानी एस टी डी से सुरक्षा प्रदान करना कॉन्डोम का अतिरिक्त फायदा है। यस, यदि हम कॉन्डोम का यूज करते हैं तो उससे क्या होता है, जो एस टी डी प्रकार के डिजीज हो सकते हैं उनसे मनुष्य की बचाव होता है, उनसे हम बच सकते हैं। ठीक है, अभी हमने टुडे के बारे में बात की थी, वही प्रश्न लगभग फिर से आया है। और टुडे को यौन क्रिया के बाद छः घंटे तक नहीं हटाना चाहिए। हमने देखा था कि टुडे क्या है, तो टुडे गर्भ धारण करने की, गर्भ निरोधन की, महिलाओं के लिए गर्भ निरोधन की एक अस्थायी विधि है। और इसमें कहा गया है कि टुडे को यौन क्रिया करने के बाद छः घंटे तक नहीं हटाना चाहिए। ठीक है, छः घंटे तक नहीं हटाना चाहिए, नहीं तो उसका लाभ नहीं मिलेगा और फिर से क्या होता है, गर्भ धारण हो जाएगा। ठीक है, अगला देखिए पॉइंट क्या है, राइथम मेथड में सबसे छोटी मेंस्ट्रुअल साइकिल में से 18 घटाकर पहला रिस्की डे ज्ञात किया जाता है एवं सबसे लंबी मेंस्ट्रुअल साइकिल में से 10 घटाकर अंतिम रिस्की डे ज्ञात किया जाता है। यानी यो, ये वो रिस्की डे है जिसमें बेबी होने की संभावना ज़्यादा रहती है, यानी जिसमें, अ, जो है, अ, पॉजिटिव होने की संभावना ज़्यादा रहती है। ठीक है, तो ये क्या करते हैं, जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है सबसे छोटी होती है उसमें से हम 18 घटा के उसको देख सकते हैं, पहला रिस्की डे। और जो सबसे बड़ी जो मेंस्ट्रुअल साइकिल होती है, देखिए किसी की 28 दिन होती है नॉर्मली 28 दिन, किसी की 30 दिन, किसी की उससे भी ज़्यादा, किसी का 28 से भी कम, तो उसी में हम अपने हिसाब से देख सकते हैं कि मेंस्ट्रुअल साइकिल जो सबसे छोटी हो उसमें 18 दिन घटाकर पहला रिस्की डे ज्ञात कर सकते हैं, और जो सबसे लंबी मेंस्ट्रुअल साइकिल हो उसमें 10 दिन घटाकर अंतिम रिस्की डे ज्ञात कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा। और नेक्स्ट पॉइंट देखिए क्या है, सबसे ज्यादा प्रयोग में ली जाने वाली मेडिकेटेड इंट्रा यूटेराइन डिवाइस क्या है, वो copper T T two hundred B है, copper T two hundred B है। ठीक, ठीक है, ये हो गया सबसे ज्यादा प्रयोग में ली जाने वाली मेडिकेटेड इंट्रा यूटेराइन यूटेरिन डिवाइस है। ठीक है, अगला देखिए, अगला देखिए, अगला पॉइंट क्या है, copper T three eighty A, अभी हमने देखा टू हंड्रेड बी। अब देखिए कॉपर टी थ्री एट्टी ए में थ्री एट्टी एम एम दो सरफेस एरिया वाला कॉपर वायर सिस्टम के चारों तरफ पाया जाता है तथा यह लगभग 10 साल तक सुरक्षित रहता है। यानी जिसको अगर हम लेते हैं, यूज करते हैं, तो ये 10 साल तक काम कर सकता है। अगला देखिए, नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास क्या है, इंट्रा यूटेराइन डिवाइस को मासिक चक्र से के 2 से 3 दिन बाद, एबॉर्शन के बाद, पोस्ट पार्टम पीरियड के दौरान एवं प्लेसेंटल डिलीवरी के तुरंत बाद लगाया जा सकता है। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये लगाया जा सकता है। एक तो मासिक चक्र के 2 से 3 दिन बाद, एबॉर्शन के बाद और पोस्टपार्टम पीरियड के दौरान और प्लेसेंटल डिलीवरी के तुरंत बाद भी लगाया जा सकता है आई यू टी आई यू डी को। ठीक है, अगला देखिए पॉइंट क्या कह रहा है, जब मासिक चक्र की अवधि कितने दिन की हो, अभी हमने देखा नॉर्मली 28 डेज होती है, नॉर्मली 28 डेज मानी जाती है, लेकिन जब यही अवधि बढ़कर 35 दिनों से ज़्यादा होती है तो इसे क्या बोलते हैं, इसे बोलते हैं ओलिगोमेनोरिया। देखिए ये शब्द देखिए, ऐसे ही ये जो शब्द है मैंने बार बार मैं बोल रहा हूँ, ये शब्द आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट हैं। आप लोग पेन कॉपी लेके बैठिए और इनके शब्दों को, ये शब्द लिखिए, उसके सामने जो है उसका अर्थ लिख लीजिए, यही आपको काम आएंगे। बाकी जो थ्योरी है वो उतनी महत्वपूर्ण नहीं होती क्योंकि हमारे काम की यही चीज़ें हैं, एग्जाम में यही आएंगी। बोलेगा ओलिगोमेंट्रो मेनोरिया क्या है, ऑप्शन दे देगा 35 वर्ष से 35 दिनों से ज़्यादा का मासिक चक्र या 20 दिनों से ज़्यादा मासिक चक्र, 28 दिनों से ज़्यादा मासिक चक्र, ऐसे करके प्रश्न आपको बनाएगा। नेक्स्ट देखिए, जब मासिक चक्र की अवधि 21 दिन से या इससे कम हो, 21 दिन या इससे कम हो, तो इसे क्या बोलते हैं, देखिए ऐसे याद कर लीजिए, 21 दिन से कम को क्या बोलेंगे, वो बोलेंगे एपीमेनोरिया, और पैंतीस दिन से ज़्यादा वाले को बोलेंगे वो बोल देंगे ओलिगोमेनोरिया, ठीक है। ये ऐसे इस चीज़ों को कंपैरिजनात्मक तरीके से यानी एनालिसिस करके उसका तुलना करके ऐसे लिख लीजिए, सामने सामने लिख लेंगे तो याद रहेगा आप लोगों को, ठीक है। अगला देखिए, मेट्रोहेजिया का अर्थ है, क्या अर्थ है? गर्भाशय में इरेगुलर एवं असाइक्लिक ब्लीडिंग का होना। मेट, मेनो, मेट्रोहेजिया का क्या अर्थ है? तो गर्भाशय से इरेगुलर और असाइक्लिक ब्लीडिंग का होना, ये कहलाता है मेट्रोहेजिया। अब देखिए, मेनोमेट्रोहेजिया का वह स्थिति है जिसमें ब्लीडिंग इतनी अत्यधिक एवं अनियमित होती है कि मासिक चक्र को भी पहचान पाना मुश्किल होता है। यानी ब्लीडिंग आज हुई, चार छः दिन बाद फिर से हो जाएगी, इसके बाद दो चार दिन बाद फिर से हो जाएगी, आप पहचान ही समझ ही नहीं पाएंगे कि मेरी ब्लीडिंग या जो मासिक चक्र या साइकिल क्या है। तो ये हो जाएगा एक टॉपिक हमारे पास पॉइंट। नेक्स्ट पॉइंट पे आइए। नेक्स्ट पॉइंट हमारा क्या कह रहा, यदि आप समझना चाहेंगे तो सब समझ आएगा। यदि आप लोग समझना चाहेंगे तो आप लोगों को सब समझ आएगा, लेकिन यदि आपने मूड ही बना रखा होगा कि नहीं मुझे समझना नहीं है, तो शायद ही कोई आपको समझा सके। यदि आप जीतना चाहते हैं तो आप ज़रूर जीत सकते हैं, कितनी भी प्रॉब्लम हो। लेकिन यदि आपने सोच ही लिया कि नहीं ये मुझसे नहीं हो पाएगा, तो फिर नहीं हो पाएगा, उसके लिए फिर चाहे जितना मेहनत कर लिया जाए, ठीक है। तो ये जो है मैं आप लोगों से इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आप लोग अपना धैर्य खो रहे हैं अभी, और मैं नहीं चाहता कि आप लोग अपना धैर्य खोएं। अरे टॉपिक क्या चल रहा है आपको ये समझ आ रहा है कि नहीं? आपको मैं इतनी देर से समझा रहा हूँ, चीजें समझ आ रही हैं या नहीं आ रही? सब लोग कहाँ चले गए? जो लोग जा रहे हैं उन्हें जाने दीजिए। मैं कह रहा हूँ आज की क्लास को आप ले लीजिए और कल से सर आप, मैं सर से बात करूंगा और उन्हें ये बताऊंगा कि सर बच्चे मेरी क्लास से संतुष्ट नहीं हैं, सर आपको एक बार क्लास में आना है और चीज़ों को बच्चों से बात करनी है। यदि आप ले सकते हैं तो आप लीजिए, ठीक है। और अगर बोर्ड पर चल पाएगी तो हम बोर्ड पे चला लेंगे, ठीक है। तो ये जो है आज कम से कम, आज मैं बार बार आप लोगों से कह रहा हूं, आज की क्लास तो ले लीजिए। सिक्सटी लोगों से कम से कम सीधा जो है इतने कम लोग आ गए हैं, थर्टी थ्री लोग हैं। ये जो भागने वाले लोग हैं इनके बारे में मैं क्या कहूं, मैं कह रहा हूं आज की क्लास आप लोग ले लीजिए। मुझे समझ आ गया है कि आप लोग मुझसे समझ नहीं पा रहे हैं। मैं अपनी समस्याओं को मैं बोल सर से बताऊंगा इस समस्या के आप लोगों की जो भी समस्याएं हैं और उनको क्लियर करेंगे, ठीक है। इसमें इतना पैनिक होने की जरूरत नहीं है।
सामने आने से कौन सा समझाने का क्या मतलब है? क्या मैं ये सारी चीजें मैं करके दिखाऊँगा? नहीं। कल जो है, आज आप लोग प्लीज, आप लोग आज किसी प्रकार इस क्लास को कंटिन्यू कर लीजिए और फिर हम लोग कल इसको देखेंगे, ठीक है। कल हम लोग सर से मैं बात कर लूंगा, जो भी होगा उसका निष्कर्ष आप लोगों को बता दिया जाएगा, ठीक है। देखिए अगला देखिए, जब मासिक चक्र में ब्लीडिंग टाइम दो दिन से भी कम हो जाता है तो इस शब्द क्या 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 बोलेंगे इसे? एक शब्द में इसे बोलते हैं हाइपोमेनोरिया। इसको बोलेंगे हाइपोमेनोरिया बोलेंगे। जब मासिक चक्र जो है ब्लीडिंग जो है केवल दो दिन से दो दिन से भी कम हो जाती है तब इसे बोलेंगे हाइपोमेनोरिया। अगला देखिए पॉइंट क्या कह रहा है, अगला पॉइंट कह रहा है डीयूबी के दौरान इंडोमेट्रियम की स्थिति का मूल्यांकन करने हेतु हिस्टेरोस्कोपी एवं बायोप्सी सबसे बेस्ट तरीके हैं, ठीक है। अगला देखिए, मासिक चक्र को नियमित करने हेतु प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रो, प्रोजेस्टोजन एवं एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्ट्रोजन के कॉम्बिनेशन का प्रयोग करते हैं। ये सब तीनों के तीनों नाम क्या हैं? ये तीनों के तीनों तीनों नाम जो है वो महिला सेक्स हार्मोन्स हैं, ठीक है, महिला सेक्स हार्मोन्स हैं। तो मासिक चक्र नियमित करने हेतु तो ये तीनों के तीनों हार्मोन्स काम करते हैं, तब महिलाओं का मासिक चक्र नियमित रूप से चल पाता है और इस कॉम्बिनेशन का प्रयोग करके ही मासिक चक्र को नियमित किया जा सकता है। क्या है? प्रोजे प्रोजेस्टोजन या एस्ट्रोजन एवं प्रोजेस्टेरोजन, ये कॉम्बिनेशन प्रयोग करते हैं तब मासिक चक्र व्यवस्थित तरीके से चलता है। ओके, थैंक यू। तो ये हमारा यहाँ से क्लास भी एंड हो गई है। इतना हमारे पास टॉपिक था, जितना टॉपिक था उससे ज़्यादा तो आप लोगों ने कहा नहीं समझ आ रहा है, जितना आप लोगों ने नहीं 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 लिखा है ना उसका अगर थोड़ा सा आप लोग ध्यान देते, ऐसा कुछ नहीं था, केवल शब्दों का खेल था सारा। कौन सा शब्द कहाँ पे यूज हो, हाइपो मेनोरिया कहाँ पर क्या कब कहेंगे उसे, और जो है मेट्रोहेजिया क्या है, ये सारे शब्द ही तो थे। ठीक है, आज की क्लास को देख लिया गया है, कल मैं सर से पूरी तरह बात कर लूंगा, जैसा भी होगा क्लियर कर दिया जाएगा आप लोगों को, ठीक है। Thank you Rashmi, thank you. Okay Tanvi Siddiqui, मैं आपकी बातों को समझ गया हूं, बार बार आप लोगों को एक ही बात मैं कह रहा हूं और इसका पीडीएफ मैं आप लोगों को अभी सेंड किए देता हूं, ठीक है। आप लोग टेंशन मत लीजिए, छोटी छोटी बातों की इतना टेंशन नहीं लेते, इसको पढ़िए, जो भी शब्द हैं उन शब्दों को अपनी किताब कॉपी में लिखिए, बाकी और कुछ नहीं है, रिवीजन करिए, कोई भी चीज ऐसी नहीं है जो आपके रिवीजन से सही नहीं हो सकती, ठीक है।
ठीक है, और इस क्लास को अब यहीं समाप्त, समाप्त करते हैं। मिलते हैं अपने हिस्ट्री की क्लास में। हिस्ट्री जो मेरा पसंदीदा विषय है उस पे आते हैं। उसमें तो आप लोगों को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। चलिए आते हैं उस क्लास में, मिलते हैं, ठीक है। और मैं सर से बात करके क्लियर कर लूँगा। गुड नाइट, टेक केयर, अपना अपना ध्यान रखिए।